माशारदा संजीवनी अस्पताल के द्वारा रविबार को गाजीपूर जिले के बारा कला गाउं के पंचायद भवन में मुखिया आजाद अंसागी एवं बुफराओ की देखरेख में निशुल्क स्वास सिविर का आयोजन किया गया इस सिविर का उध़ाटन जिले के जाने माने चिकित सक एडी उपाध्याए नेत्र विशेशग्य सुरुती उपाध्याए के द्वारा किया गया कारेक्रम में चित्रकूट अस्पताल से आई तथा जिला मुख्याले के नयावा सेशन के पास अपना नीजी अस्पताल चला रही नेत्र रोग विशेज़के दॉक्टर सुरुती उपाध्याय ने कहा कि यह मेरा दूसरा कैम्प है इस कैम्प में भी लोगों को यह बताया गया कि वह अपने आखों के प्रतिला परवाही ना बरते लोगों को जागरुप किया गया आथी उन्हें दवाएं भी दी गई इसके साथ ही उन्हें यह भी बताया गया कि सीविर में जो पर्चे उन्हें मिले हैं इसी पर्चे को लेकर वह जिला मुख्याले इस्थित अस्पताल में पहुच कर निसुल्क स्वास्थ सेवाओं का लाब आगावी 15 दिनों तक ले सकते हैं मौके पर हिर्दय रोग विशेशक के डॉक्टर एडी उपाध्याए भी मौजूद थे हुआ ने भी बताया कि साथ ही उन्हें हिर्दय को स्वस्थ रखने के तरीके भी बताये गए सुनिए चिकित सक ने क्या कहा लोगों को जागरूख करना उनको मोतिया बिन के वारे में ब जाज जो है उसको अगर समय से नहीं किया गया तो वह और शरीर में फैल सकता है तो ऐसी चीज़ें भी हमको देखने को मिल रही है लोग जागरूख ही नहीं है उसको वह लगे में ले रहे हैं तो में उद्देशे तो उनको जागरूख करना और उनको सहीत दिशा में तो यह जो मुहिम हमने छेड़ी है कि हम गाउं गाउं जाके बकसर से मोतियविंद का जो रोग है इसको हटा कि उनकी जिन्दगी में नई रोशनी दें तो इसी को आगे ले जाते हुए आज हमने हाग किया है अगले पंद्रा दिन में फिर चौसा में स्वास शिवर लगाने की उजणा में हूँ तो कोशिश यही है कि लोगों को गाउं गाउं में जाके उनको इस चीज़ के लिए जागा जाए जाए इसकार बनाने में कल्यानी हरवन पाद्धाय के दौरा तीन सो अरूग्यों की इसकार कोश सफल बनाने में कल्यानी हरवन गुरुप के राजन कुमार की वारी इसके होजा चिंता हरन अपाद्धाय अभैल्डूबे राकेश रंजन दूबे ओम्प्रकास मिस्रा नर्सिंग स्टाफ स्रनी कुमार सागर कुमार रभी सिंग मिश्नु मिस्रा रूभी कुमा कारी की भूमी का अखम रही।